नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Capital TV Bihar और मैं आपके साथ सरोज सिंह। सीट बंटवारे के बाद सबकी निगाहें इस बात पर टिक गई थी कि प्रत्याशी अब कौन होंगे, कौन सीट से कौन उम्मीदवार उतरेगा, इस पर सबकी नज़रें गड़ गई और दिल्ली से लेकर पटना तक इस पर मंथन शुरू था सब पार्टियों का। तो सारी पार्टियों ने अपना वो लिस्ट तैयार कर लिया है। वो लिस्ट हमारे पास भी है और मोटे तौर पर यही कहा जा रहा है कि यही सारे प्रत्याशी चुनाव मैदान में उतरेंगे, चुनावी अखाड़े में उतरेंगे। एकाक नाम अगर इधर उधर हुए तो बात अलग है, लेकिन ज़्यादातर वही नाम होंगे जो हम आपको बताने जा रहे हैं। तो क्या है सीटों की सूची, पहले चलते हैं जनता दल यूनाइटेड की तरफ। तो जनता दल यूनाइटेड ने जो तय किया है अपने उम्मीदवारों का नाम, सोलह उम्मीदवारों का नाम, वो हम आपको बताने जा रहे हैं। वो नाम है वाल्मीकि नगर से सुनील कुमार महतो, शिवहर से लवली आनंद, हाल ही में जनता दल यूनाइटेड उन्होंने ज्वाइन किया था तो लवली आनंद को टिकट दिया गया है शिवहर से। सीतामढ़ी से जो पहले से ही तय था, कहिए कि जो पहला नाम घोषित हुआ था लोकसभा चुनाव के लिए देवेश चंद्र ठाकुर का, तो देवेश चंद्र ठाकुर का ही नाम तय किया गया है। इसके अलावा झंझारपुर से रामप्रीत मंडल, सुपौल से दिलेश्वर कामत, किशनगंज से मास्टर मुजाहिद आलम, कटिहार से दुलाल चंद गोस्वामी, पूर्णिया से संतोष कुशवाहा, मधेपुरा से एक बार फिर दिनेश चंद्र यादव को रिपीट किया गया है। इसके अलावा गोपालगंज से डॉक्टर आलोक कुमार सुमन, सिवान में थोड़ी सी कंफ्यूजन है राम सेवक सिंह और रमेश कुशवाहा के बीच में। इसके अलावा भागलपुर से अजय कुमार मंडल, यहाँ इसका मतलब है कि गोपाल मंडल को टिकट नहीं दिया गया है और अशोक कुमार मंडल को ही टिकट दिया गया है, अजय कुमार मंडल को। तो देखिए किस तरह से अब गोपाल मंडल रिएक्ट करते हैं, उसका इंतजार रहेगा। बांका से एक बार फिर से गिरधारी यादव को टिकट दिया गया है। मुंगेर से हमेशा की तरह ललन सिंह ही नीतीश कुमार की पहली पसंद थे, तो ललन सिंह उस अखाड़े में उतरने वाले हैं। इसके अलावा नालंदा से कौशलेंद्र कुमार को रिपीट किया गया है और जहानाबाद से चंद्रशेखर प्रसाद चंद्रवंशी को दिया गया है। पहले ये चर्चा थी कि राहुल शर्मा को टिकट दिया जा सकता है, लेकिन चंद्रवंशी जी के नाम पर ही अंतिम मोहर जनता दल यूनाइटेड ने लगाई है। अब अगर बात करें हम लोग भाजपा की, तो भाजपा की भी लाइनअप तैयार है। बेतिया से हम पहले भी कह चुके थे डॉक्टर संजय जायसवाल का नाम फाइनल किया गया है। इसके अलावा मोतिहारी से थोड़ा सा कंफ्यूजन राधा मोहन सिंह और प्रमोद कुमार के बीच में है, लेकिन लगता है कि राधा मोहन सिंह ही बाजी मारेंगे। हालांकि प्रमोद कुमार उन्हीं की सिफारिश है, अगर उन्होंने मन बना लिया राधा मोहन सिंह ने चुनाव लड़ने का तो वही लड़ेंगे, नहीं तो उनके सिफारिश पर प्रमोद कुमार मोतिहारी से चुनावी अखाड़े में उतरेंगे। इसके अलावा मधुबनी से अशोक कुमार यादव, अररिया से प्रदीप सिंह, दरभंगा में गोपाल जी ठाकुर को रिपीट किया गया है, मुजफ्फरपुर से अजय निषाद, महाराजगंज से जनार्दन सिंह सिग्रीवाल, छपरा से राजीव प्रताप रूढ़ी, उजियारपुर से नित्यानंद राय, बेगूसराय से गिरिराज सिंह, पटना साहिब से वही कंफ्यूजन आज के तारीख में भी बरकरार है जब हम और आपसे बात कर रहे हैं कि टिकट किसको मिलेगा, रविशंकर प्रसाद या ऋतुराज सिन्हा को। पाटलिपुत्रा से रामकृपाल यादव, आरा से राजकुमार सिंह को लड़ाया जा रहा है, बक्सर से नरेंद्र मोदी के बरदहस्त से एक बार फिर से अश्विनी कुमार चौबे, सासाराम से ललन पासवान और शिवेश राम में कड़ी टक्कर है। आज इसका फैसला हो जाएगा कि ललन पासवान चुनाव लड़ेंगे या शिवेश राम लड़ेंगे। नवादा से विवेक ठाकुर का नाम फाइनल किया जा रहा है और लगभग फाइनल है, और औरंगाबाद से सुशील कुमार सिंह। तो ये बीजेपी और जनता दल यूनाइटेड के नेताओं के नाम हैं जिनको चुनावी अखाड़े में उतरना है। ये सूची लगभग फाइनल है और जो घोषणा होने वाली है NDA के प्रत्याशियों की, ये इसी आधार पर होगी। थोड़ी बहुत फेरबदल इसमें हो सकती है, लेकिन मान के चलिए कि ये सूची ही अंतिम सूची है। इसके अलावा हमसे आप जान रहे हैं जीतन राम मांझी चुनावी अखाड़े में उतरेंगे और काराकाट से उपेंद्र कुशवाहा चुनाव लड़ेंगे। जो असहमति थी, नाराजगी थी, वो कल दूर हुई है। विनोद तावड़े से मुलाकात हुई है उपेंद्र कुशवाहा की। कहा गया है कि एक विधान परिषद की सीट दी जाएगी उनके पार्टी को और जो भी विधान परिषद में जाएगा वो बिहार सरकार में मंत्री भी बनेगा। तो इसी समझौते के तहत NDA में रहना कबूल किया है उपेंद्र कुशवाहा ने और ये भी कहा गया है कि उपेंद्र कुशवाहा जीत के दिल्ली में मंत्री भी बनेंगे। तो इन सारी चीज़ें हुई है। इसके अलावा सबसे बड़ी दिलचस्पी जो चिराग पासवान के उम्मीदवारों को लेकर है, तो हम ये बताएं कि चिराग पासवान आज दिल्ली में एक बड़ी बैठक कर रहे हैं अपने संसदीय बोर्ड की, उसमें नामों को अंतिम रूप दिया जाएगा। लेकिन हमारे पास जो सूची है उस सूची में ये तय है कि चिराग पासवान खुद हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे। जमुई के बारे में कहा जा रहा है कि वहां उनके जो बहनोई हैं डॉक्टर अरुण भारती, वो लड़ेंगे। एक नाम शांभवी चौधरी का भी चल रहा है जो अशोक चौधरी की बेटी है। दोनों में मुकाबला है, देखिए बाजी कौन मार लेता है। और जो और दूसरी सीटें हैं जैसे खगड़िया में अजय कुशवाहा का नाम सबसे आगे है, अजय कुशवाहा वहां से चुनाव लड़ सकते हैं। इसके अलावा बीना देवी, संजय सिंह जो दो कंटेंडर थे वैशाली के लिए, उन्हीं दोनों में बड़ा मुकाबला हो रहा है और लगता है कि आज शाम तक इन नामों का ऐलान कर दिया जाएगा कि कौन कहां लड़ेगा। लेकिन मोटे तौर पर चिराग पासवान ने भी तय कर दिया कि हाजीपुर से वो खुद लड़ेंगे, डॉक्टर अरुण भारती जमुई लड़ेंगे। इसके अलावा जो उनको सीटें दी गई थी, वैशाली में दो नाम, समस्तीपुर में जो नाम है वो संजय पासवान का है, संजय पासवान वहां से चुनाव लड़ते हैं। अगर जमुई से शाम्भवी चौधरी किसी परिस्थिति में वहां उम्मीदवार हो गई तो वैसे हालात में जो संजय पासवान है उनको समस्तीपुर शिफ्ट किया जा सकता है। तो ये कहानी है NDA में सीट बंटवारे की और ये कहानी है उम्मीदवारों की। तो ये सूची लगभग तय हो गई है, किसी भी क्षण इस सूची का ऐलान हो सकता है। तो हमारे जो सोर्स हैं उन्होंने इसी नामों की पुष्टि की है। एक दो नाम इधर उधर हो सकता है अंतिम समय में, लेकिन पंचानवे फीसदी से ज़्यादा उम्मीद यही है कि जो नाम हमने बताए हैं 24 के जंग में वही पहलवान अखाड़े में उतरने जा रहे हैं। देखिए, इंतजार करिए कि ऐलान कब होता है और जो शंखनाद हुआ है 24 के चुनाव का, उसमें ये महारथी कब अपना नॉमिनेशन दाखिल करते हैं। आज पहले चरण के मतदान के लिए नॉमिनेशन शुरू हो रहा है। जो चार सीटों पर बिहार में चुनाव है उसके लिए आज नामांकन की प्रक्रिया आज से शुरू हो गई है। तो गतिविधियां तेज है बिहार में और लग रहा है कि जल्द ही महागठबंधन भी अपनी सीटों का ऐलान करेगा। उस पर एक अलग से खबर हम आपको बताएंगे। फिलहाल देखते रहिए Capital TV Bihar. आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।